Hello and good evening everyone, कैसे हैं आप सब? आशा करते हैं आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। मैं वीरद study iq में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और दोस्तों, आज जिस विषय पर हम लोग विचार करने जा रहे हैं, जिस पर हम लोग अपना आपस में डिस्कशन करने जा रहे हैं, उसमें हमने बुंदेलखंड का जो सूखाग्रस्त क्षेत्र है और उसे किस तरीके से पानी से भरा जा सकता है। पानी से भरने का तात्पर्य यहाँ पर यह है कि जहाँ सूखा हो और वहाँ ठीक पानी भी आ जाए तो उसे भरा हुआ ही माना जाएगा। इस संदर्भ में ये देखने को मिलेगा कि केन और बेतवा उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश दो राज्यों के साथ कहीं ना कहीं ये दोनों नदियां आपस में जुड़ करके दोनों राज्यों को भी करीब ला रही हैं और साथ ही साथ वहां के जो सूखाग्रस्त इलाके हैं, बुंदेलखंड का कुछ हिस्सा उत्तर प्रदेश में और अधिकतम हिस्सा जो है आपका मध्य प्रदेश में पड़ता है। तो दोनों जगहों के जो किसान हैं वो बहुत परेशान रहते हैं और उन किसानों की परेशानी को दूर करने के लिए ये Ken -Betwa Link Project जो है वो इंट्रोड्यूस किया गया था। तो आज हम इसके बारे में सारी डिटेल जानेंगे और इसके बारे में चर्चा करते हुए समझेंगे कि इस प्रोजेक्ट पर कितना खर्चा हो रहा है, किन किन से कौन कौन से जो जिले हैं वो लाभान्वित हो रहे हैं, कौन कौन से राज्य लाभान्वित हो रहे हैं, कितना इसमें खर्चा आने वाला है आदि, ये सब चीज़ें समझेंगे। इससे पहले मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि अगर आपने अभी तक study iq का टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया है तो आप study iq Uttar Pradesh Telegram में लिख करके सर्च कर सकते हो आराम से और इस टेलीग्राम पे ज्वाइन हो सकते हो। इसका फ़ायदा ये होगा कि आपको इस लेक्चर की पीडीएफ यहाँ पर मिल जाएगी और तमाम सारे अपडेट्स आपको वहाँ पर प्राप्त होते रहेंगे। दूसरे भी study iq के सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म्स हैं, आप इनसे भी हमारे साथ जुड़ सकते हो और अपनी पढ़ाई को और अच्छा बना सकते हो। आज का टॉपिक है Ken -Betwa Link परियोजना, ठीक है। और आप यहाँ पर मैप में देख पा रहे होगे, मैप में भी आपको और दिखाऊंगा, पर उससे पहले एक एक स्टेप समझ लेते हैं क्या क्या चीज़ें कवर होंगी, जानेंगे कि ये चर्चा में क्यों है। केन बेतवा नदियों को जोड़ने की जो परियोजना है उसके बारे में हम लोग जानेंगे। रिवर इंटरलिंक प्रोजेक्ट जो है ILR, इसके बारे में हम लोग समझने का प्रयास करेंगे। योजना के चरण कौन कौन से हैं, यानी किन किन स्टेप्स में इसको कंप्लीट किया जाएगा और कहाँ कहाँ तक इसका लाभ होगा, इसके बारे में समझेंगे। और भारत में रिवर इंटरलिंकिंग का हिस्ट्री क्या है, अंत में सेशन में हम इस पर भी डिस्कशन करेंगे, इस पर भी चर्चा जारी रखेंगे। तो पूरा ध्यान से लेक्चर जरूर सुनिएगा, राइट। सबसे पहले लेक्चर शुरू होगा उससे पहले आप इस मैप पर एक नज़र डालिए। यहाँ पर एक आपको छोटा सा मैप दिखाया जा रहा है, इस मैप पर एक बार नज़र डालेंगे आप और इस मैप को देखते हुए ध्यान से, इस मैप को ध्यान से देखते हुए इसमें कुछ पॉइंट मैं आपको दिखा रहा हूँ, उस पर थोड़ा नज़र रखिएगा क्योंकि आगे उनका यूज़ होगा। जैसे एक जगह आपको याद रखनी है ये लोअर ओर डैम, ठीक है, एक लोअर ओर डैम आपको ध्यान रखना है, यहाँ पर आपको दिख रहा है मैप में। इसी तरीके से कोठा बैराज प्रोजेक्ट आपको एक ध्यान रखना है, माइंड रखना है, ठीक है।
इसके अलावा यहाँ पर दौधन डैम है, आप देख सकते हैं ये दौधन डैम है। और ये जो ग्रीन कलर वाला जो पोर्शन आपको दिख रहा है, ये वाला जो पोर्शन आपको दिख रहा है, ये आपका पन्ना टाइगर रिजर्व है। ठीक है, पन्ना बाघ अभ्यारण्य है ये। इसके बारे में आपको ध्यान रखना है। इनका यूज अभी आपको आगे देखने को मिलेगा, इसको हम समझेंगे कि ये क्या चीज़ें हैं। इस मैप में आप जो भी एरिया देख पा रहे हो, इसमें जैसे इंडिया को अगर आप देखोगे तो ये वाला जो एरिया है ये आपका बुंदेलखंड रीजन है और उसी बुंदेलखंड रीजन को यहाँ पर अच्छी तरीके से दिखाया गया है, जिसमें जो व्हाइट वाला पोर्शन आप देख पा रहे हो ये मध्य प्रदेश है और जो येलो वाला पोर्शन आप देख पा रहे हैं ये उत्तर प्रदेश है। ठीक है, जगह जगह पर जहां जहां जरूरत महसूस होगी वहां पर हम आपको मैप के थ्रू दिखाते रहेंगे चीज़ों को। तो चलिए जानते हैं थोड़ा सा ये चर्चा में क्यों आ रहा है और इसके अलावा इसके इंपॉर्टेंस क्या है, इसके समझने का प्रयास करेंगे। सबसे पहले तो ये नदियों को आपस में जोड़ने के लिए एक राष्ट्रीय परिप्रेक्ष्य की तहत बनने वाली ये पहली योजना है। यानी कि अगर हम बात करते हैं नेशनल पर्सपेक्टिव प्लान के अंतर्गत देखा जाए तो इस तरीके की ये पहला प्लान हमको देखने को मिल रहा है, जिसमें एक ओवरव्यू आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है कि ये आपकी Ken River है और ये आपकी Betwa river है। केन और बेतवा रिवर का पानी इस नहर के माध्यम से, इस लिंक के माध्यम से लिंक किया जा रहा है, इसको जोड़ा जा रहा है। ठीक है, जिससे कि आके सूखाग्रस्त जो इलाके हैं उनको <clears throat> लाभान्वित किया जा सके। तो ये जो आपको नहर दिखाई दे रही है ये आर्टिफिशियल नहर है जिनको जोड़ करके यहाँ पर पानी को लाया जाएगा। तो इस नहर की लंबाई आपको ध्यान रखनी है, ये है 221 किलोमीटर, 221 किलोमीटर की ये लंबी नहर है, जिसमें करीब 2 किलोमीटर के आसपास की टनल भी बनी हुई है। इसमें सुरंग भी है, 2 किलोमीटर लंबी सुरंग का भी इस्तेमाल इसमें किया जा रहा है या बनाया गया है। ठीक है, तो प्रोजेक्ट के बारे में ओवरऑल छोटा सा आपको पॉइंट समझ में आ गया होगा। ध्यान रखिएगा इस तरीके के जो की पॉइंट्स हैं आपके एग्जाम में जब क्वेश्चंस पूछे जाएंगे तो इस तरीके के क्वेश्चंस रह सकते हैं कि उसकी लंबाई कितनी है, उसमें कितने किलोमीटर की टनल है। तो इन सब फेजेस को याद जरूर रखिएगा आप। अगर हम इसके बैकग्राउंड के बारे में जानना चाहते हैं, Ken-Betwa Link Project के बारे में, अगर उसके बैकग्राउंड के बारे में थोड़ा सा समझना चाहेंगे तो हमको क्या समझ में आएगा कि सबसे पहले तो ये 2005 में इसके ऊपर विचार किया जाना शुरू किया गया। वैसे तो अगर देखा जाए तो सूखाग्रस्त जो इलाका होता है वहाँ पर कृषि करना बहुत कठिन हो जाता है और कृषि कठिन हो जाएगा तो वहाँ पर जो किसानों का जो जीवन है वो बहुत दूभर हो जाता है। स्वाभाविक सी बात है, किसान आत्महत्या की ओर कदम बढ़ाना शुरू कर देते हैं और ये एक प्रकार से इस प्रकार का किसानों का जो एक कृत्य होता है जो मजबूरी में उन्हें करना पड़ता है, ये तत्कालीन सरकारों के लिए धब्बे का काम करता है। 2005 के आसपास सरकारों ने इस पर सोचना विचारना ठीक तरीके से शुरू किया है। विचार पहले से भी हुए हैं, परंतु अटल बिहारी वाजपेयी की तरफ से इस पर थोड़ा ज़्यादा गौर किया गया और जो सूखाग्रस्त इलाका था उसमें किसानों को राहत देने के लिए इस प्रोजेक्ट पर काम करने के लिए बोला गया। फिर भी काफ़ी लंबा समय लग गया। 2005 में केंद्र सरकार यानी कि सेंट्रल गवर्नमेंट, देखिए तीन यहाँ पर आपको केंद्र देखने को मिल रहे हैं, एक केंद्र सरकार है, एक मध्य प्रदेश सरकार है और एक उत्तर प्रदेश सरकार है। इन तीनों के बीच में आपस में विस्तृत परियोजना की एक रिपोर्ट तैयार होती है।
और इसी रिपोर्ट के आधार पर त्रिपक्षीय समझौते होते हैं और इस समझौते के आधार पर ही इस प्रोजेक्ट को तैयार किया जाता है। सो बेसिकली ये तीनों लोगों का कंबाइंड कह सकते हैं कि प्रोजेक्ट है, जिसमें एमपी, यूपी और जो सेंट्रल गवर्नमेंट है उसका योगदान आपको देखने को मिल रहा है। 2008 में Ken -Betwa Link Project यानी kblp को एक राष्ट्रीय परियोजना घोषित कर दिया गया। जहां पर केंद्र सरकार इंट्रोड्यूस हो गई वो राष्ट्रीय परियोजना के अंतर्गत आने की संभावना उसकी बढ़ जाती है। दूसरी बात यह है कि ये हमारे देश का सबसे बड़ा या कह सकते हैं कि बहुत ही महत्वपूर्ण सूखाग्रस्त क्षेत्र हमेशा से रहता है, जहां के किसान हमेशा बहुत ज़्यादा परेशान रहते हैं। सो इस पर बहुत ही ज़्यादा अटेंशन देने के लिए इसे एक राष्ट्रीय परियोजना के अंतर्गत रखा गया, राष्ट्रीय परियोजना घोषित किया गया। बाद में इसे सूखाग्रस्त बुंदेलखंड क्षेत्र के विकास के लिए प्रधानमंत्री के पैकेज के साथ भी जोड़ा गया, जिससे कि इसमें किसी प्रकार की कोई लापरवाही ना हो सके और धन की कमी भी इसमें किसी प्रकार से ना आ पाए। तो ये दो पॉइंट हैं। यहां पर अगर आप देखोगे तो ये जो ILR है, यानी कि केंद्र सरकार ने नदियों को केन बेतवा इंटरलिंकिंग परियोजना के कार्यान्वयन के लिए एक SPV जो है वो, यानी कि SPV क्या है, स्पेशल पर्पज या स्पेशल पर्पज व्हीकल के रूप में इसको जाना जाता है। SPV विशेष प्रयोजन वाहन है। वाहन का मतलब ये कोई ट्रक ट्रैक्टर वगैरह नहीं है, मतलब इस प्रोजेक्ट को मूव आगे कराने के लिए एक SPV बनाया गया जिसको बोला गया है kblpa, यानी Ken -Betwa Link pariyojana प्राधिकरण। प्राधिकरण मतलब अथॉरिटी। इसको सिंपल मीनिंग में समझने का प्रयास करते हैं। 2005 में आपको समझ में आ रहा है कि यहाँ सूखाग्रस्त इलाका और यहाँ के लोगों को पानी चाहिए। अब आपको यही बात अपने आप में समझ में आ गई होगी कि हमेशा से, ऐसा तो नहीं है 2005 में ही वो सूखाग्रस्त इलाका हुआ होगा, वो तो हमेशा से सूखाग्रस्त इलाका रहा है। सरकारों को इतनी देर बाद वहां पर समझ में आया है, और जब समझ में आया है तो स्वाभाविक सी बात है कि उसे जल्दी से जल्दी वहां पर राहत पहुंचाने का कार्य किया जाए और इसमें लापरवाही ना हो, इसलिए निगरानी करना यहाँ पर ज़रूरी है। और जब निगरानी करना यहाँ पर ज़रूरी है तो एक बात आपको समझ में आनी चाहिए यहाँ पर कि इस निगरानी को करने के लिए हमको एक प्राधिकरण बनाने की आवश्यकता पड़ जाती है, एक अथॉरिटी बनाने की आवश्यकता पड़ जाती है, और इस अथॉरिटी का साथ देने के लिए एक कमेटी बनाने की आवश्यकता पड़ जाती है, जिससे कि इस पर्टिकुलर प्रोजेक्ट पे थोड़ा ज़्यादा तेजी से कार्य किया जा सके। ठीक है, तो इसी चीज़ को बोला गया है यहाँ पर, इसी चीज़ को यहाँ पर बोला गया है विशेष प्रयोजन वाहन, यानी कि विशेष प्रयोजन है एक तरीके का। ये आप साधारण तरीके से नहीं कि ठीक है थोड़ा वहाँ पानी की जरूरत है इसलिए इंटरलिंकिंग कर दो, बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए इसको SPV के अंतर्गत रखा जा रहा है। ठीक है, और इसीलिए इसको SPV नाम दिया जा रहा है। अब इस SPV के दो चीजें आपको समझनी है, एक तो यहाँ पर ये प्राधिकरण का गठन होगा और दूसरा एक कमेटी का गठन होगा जिसमें 20 सदस्य होंगे। ठीक है, ये चीज आपको ध्यान रखनी है। एक तो प्राधिकरण का गठन है और दूसरा एक कमेटी का गठन है जिसके अंतर्गत 20 सदस्य 20 मेंबर्स होंगे जो इस पूरे के पूरे वर्क का या पूरे के पूरे प्रोजेक्ट का के ऊपर निगरानी रखेंगे। ठीक है, ध्यान रखेंगे इसका।
अब हम देख लेते हैं यहाँ पर एसपीवी जो है, एसपीवी का नेतृत्व जो है वो कौन कर रहा है, अतिरिक्त सुरक्षा सचिव रैंक के सीईओ करेंगे। यानी इसकी जो लीडरशिप होगी, किसकी निगरानी में ये प्रोजेक्ट तैयार होगा, किसकी निगरानी में ये प्रोजेक्ट कार्य करेगा, अगर हम उसकी बात करते हैं तो इसको हमको ध्यान रखना है। ये जो जिनके जो इसके सीईओ होंगे उनकी रैंक क्या होगी, अतिरिक्त सचिव की रैंक होगी एक तरीके से, ठीक है। एडिशनल सेक्रेटरी रैंक के एक ऑफिसर होंगे जो जिनकी निगरानी में इसको जो है चलाया जाएगा। साथ ही साथ दूसरी बात यहाँ पर है, जल शक्ति मंत्रालय के जो सचिव हैं वर्तमान में पंकज कुमार जी हैं, जल शक्ति मंत्रालय के जो सचिव हैं वो इस समिति की अध्यक्षता करेंगे, हेडेड होंगे वो उसके, ठीक है। It means ये कमेटी जो है वो हेडेड बाई किसके है, जल शक्ति मंत्रालय के जो सचिव हैं वो, और इसको पूरा का पूरा किसके निर्देशन में चलाया जा रहा है, ये चलाया जाएगा एक अतिरिक्त सचिव रैंक के अधिकारी जो होंगे, जो सीईओ बनेंगे, उनके अधिकार क्षेत्र के अंतर्गत ये आएगा, उनकी निगरानी में इसको चलाया जाएगा, ठीक है। अब यहां पर आपने एक जो एक ये कमेटी की बात करी है जिसमें 20 सदस्य हो रहे हैं, जिसको आप बोले हैं स्टीयरिंग कमेटी जो है, संचालन समिति जो है। संचालन समिति की अगर हम बात करते हैं तो संचालन समिति यानी कि एससी, ठीक है, स्टीयरिंग कमेटी जो है, इसके बारे में अगर हम चर्चा करेंगे तो हमें क्या पता चलेगा, 3 लोग हैं इसमें से, जो 2 राज्य हैं, एक एमपी है और एक कौन है, यूपी है, और एक तो केंद्र सरकार ही है। तो एमपी और यूपी दोनों राज्य सरकारों ने विश्व जल दिवस हर बार हम मनाते हैं, कब, 22 मार्च को मनाते हैं। लेकिन इस वर्ष नहीं, 2022 वाला नहीं, पिछले साल का, इसके लिए आपको 2021 वाला जल वर्ष याद रखना है। 2021 का जो जल वर्ष है, 2021 का जो जल वर्ष था, उस जल दिवस जो था, उस जल दिवस के समय यहाँ पर एक मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग का समझौता हुआ, यानी कि उसके ऊपर ज्ञापन पे आपस में साइन किया गया कि हम इस प्रोजेक्ट के लिए तैयार हैं। कौन से दो राज्य उसमें शामिल हैं, वही जहां पर ये बुंदेलखंड पाया जाएगा। तो इनके जो ज्ञापन बना है, इनका जो समझौता बना है, उसके आधार पर इस कमेटी का गठन हुआ है। अब इस कमेटी में आप देखोगे पर्यावरण, बिजली और आदिवासी मामलों के मंत्रालयों के सचिव इसमें शामिल होंगे। ये आप डिपार्टमेंट अच्छी तरीके से ध्यान रखिएगा, पर्यावरण, बिजली और आदिवासी मंत्रालय, राइट। यहां पर आपको environment, power and tribal affairs के जो सेक्रेटरीज हैं उनके मंत्रालयों के सचिव और व्यय विभाग, एक और डिपार्टमेंट है, व्यय विभाग के सचिव इसमें शामिल होंगे। तो डिपार्टमेंट्स आपको याद रखना बहुत जरूरी है कि स्टीयरिंग कमेटी में कौन कौन से प्रकार के डिपार्टमेंट शामिल हैं। ये इस समझौते के अंतर्गत ही हैं। तीसरी बात हमको और क्या याद रखनी है, यूपी और एमपी सरकारों के अतिरिक्त मुख्य सचिव केंद्रीय जल आयोग के अध्यक्ष, तो केंद्रीय जल आयोग के अध्यक्ष, राष्ट्रीय बाघ संरक्षण यानी एनटीसीए, ठीक है, राष्ट्रीय जलमार्ग विकास प्राधिकरण के प्रमुख और राज्य वन्य अधिकारियों के पैनल, ये सब भी इसमें शामिल होंगे। अब देखिए जब क्वेश्चंस बनेंगे तो आपसे पूछा जा सकेगा, इस पर बनने वाले जो प्रश्न होंगे वो इसी तरीके से बन जाएंगे आपके लिए कि Ken -Betwa Link Project के आधार पर निम्नलिखित में से कौन से कथन सत्य हैं, या उसकी स्टीयरिंग कमेटीज को ध्यान में रखते हुए उनमें में से कौन से कथन सत्य हैं। और अब आपके पास में आ जाएगा इसमें ये ये सदस्य शामिल होंगे या ये ये सदस्य इसमें शामिल नहीं होंगे, ऐसे करके चीजें आ सकती हैं। तो आपको ध्यान रखना है कि कौन कौन लोग शामिल हो रहे हैं, वो सारा डिटेल आपको यहाँ से याद रखना है। यानी कि राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण, राष्ट्रीय जलमार्ग विकास प्राधिकरण और साथ ही साथ केंद्रीय जल आयोग के जो अध्यक्ष हैं वो सब लोग इसमें शामिल होंगे। बाकी यूपी एमपी के सचिव जो हैं वो तो इसमें शामिल होंगे ही होंगे। ठीक है, क्लियर हो रही है यहां तक बात। अब बात कर लेते हैं इसके पैकेज की, यानी कि इस पर कितना खर्चा हो रहा है। अगर देखा जाए तो 39,317 करोड़ रुपए की सहायता देगी केंद्र सरकार। ये तो केंद्र सरकार के बारे में। केंद्र सरकार की तरफ से कितना सहायता दिया जाने का बात किया गया है, 39,317 करोड़ रुपए की सहायता दी जा रही है। इनमें में से 36,290 करोड़ रुपए अनुदान और 3,027 करोड़ रुपए ऋण के रूप में, यानी लोन के रूप में हुआ दिया जाएगा। यानी कि आपको मोटे मोटे तौर पर एक तरीके से देखा जाए 36,290 जो है वो ग्रांट का पार्ट है, सदन से पारित होकर के ये मिल जाएगा। और केंद्र सरकार की तरफ से लोन दिया जाएगा इस प्रोजेक्ट की ओर, प्रोजेक्ट के लिए वो कितना है, 3,027 करोड़ रुपए का लोन सैंक्शन भी किया जाएगा। और तब जाकर के आपका ये 39,317 करोड़ रुपए का ये प्रोजेक्ट तैयार होगा। अब ये तो आपके ऋण की बात हो गई। अब दूसरी पॉइंट यहां पर आप देखोगे तो ये जो Ken -Betwa Link Project है, Ken -Betwa Link परियोजना जो है, इसको अगर आप देखोगे तो ये परियोजना पन्ना राष्ट्रीय उद्यान से होकर के गुजर रहा है। पन्ना राष्ट्रीय उद्यान नेशनल पार्क, जो कि बाघ संरक्षण के लिए बहुत ज्यादा प्रसिद्ध है। पन्ना जो है ये मध्य प्रदेश का एक जिला है और ये पन्ना के साथ साथ छतरपुर तक ये फैला हुआ है ये राष्ट्रीय उद्यान, ये एक टाइगर रिजर्व है। ठीक है, तो एक छोटा सा पॉइंट आपको ये भी पता चल गया। और पूछा जा सकता है Ken -Betwa Link परियोजना के अंदर कौन सा टाइगर प्रोजेक्ट कवर अप हो रहा है, तो ये टाइगर प्रोजेक्ट है जो आपका कवर अप हो रहा है, जो कि पन्ना टाइगर रिजर्व के रूप में जाना जाता है। इनमें 8 वर्षों में अत्याधुनिक प्रौद्योगिकी के साथ साथ लागू करने का प्रस्ताव है और यह 103 मेगावाट जल विद्युत और 27 मेगावाट सौर ऊर्जा उत्पन्न करेगा। ये दो पॉइंट आपको एनर्जी के सोर्सेस के हिसाब से याद रखनी है कि इसमें 103 मेगावाट का 103 मेगावाट जो है वो जल विद्युत और 27 मेगावाट जो है वो सौर ऊर्जा उत्पादित की जाएगी इसके माध्यम से। साथ ही साथ आपको एक पॉइंट और भी मैं बता देता हूं, इस मैप को मैं फिर आपके सामने यहां पर लेकर के आया हूं जिससे कि आप ये समझ सकें कि ILR project जो है वो किस तरीके से वर्क कर रहा है, किस तरीके से आपको यहां पर देखने को मिलेगा।
देखिए फिर से इस प्रोजेक्ट के ऊपर ध्यान रखिए, इसमें दौधन बांध और दो नदियों को जोड़ने वाली, देखिए दौधन बांध और दो नदियों को जोड़ने वाली नहर, लोअर उर प्रोजेक्ट, कोठा बैराज और बीना कॉम्प्लेक्स परियोजना आदि के निर्माण के माध्यम से केन नदी और बेतवा नदी के जो अधिशेष पानी है उसका हस्तांतरण किया जा रहा है। मतलब क्या हुआ यहां पर कि केन और बेतवा में भाई नदी में पानी बह रहा है, पानी बहते हुए निकल जा रहा है, उसका आप यूज नहीं कर पा रहे हैं। इन जगहों पर बारिश बहुत कम होती है और जो जमीन है वो काफ़ी ज़्यादा पथरीली है, सख्त है, तो यहाँ पर पानी की बहुत ज़्यादा कमी है। पानी बहता हुआ निकल जा रहा है, तो पानी के जो यूजेज हैं नदी के हिसाब से या डैम के हिसाब से जो यूजेज हैं, उनसे जितना आपको ऊर्जा उत्सर्जित करनी है उसके बाद भी जो पानी बच जाता है वो चला जा रहा है और चला जा रहा है समुद्र में। तो ये जो एक्सेसिव वाटर है, ये जो अधिशेष पानी है इन दोनों नदियों का, किन दोनों नदियों का, केन नदी का और बेतवा नदी का, केन नदी और बेतवा नदी का जो भी अधिशेष पानी है, और इन इन बांध को भी इसमें शामिल किया गया, इन नहर को भी इसमें शामिल किया गया है। एक बार फिर से मैप में देख लेते हैं, इसमें इंपॉर्टेंट चीजें आपको दिख रही हैं। ये लोअर ओर डैम है, इसकी बात करी जा रही है, ये वाला यहाँ पर जो बना हुआ है। इसके अलावा आप देख सकते हैं यहाँ पर कोठा बैराज प्रोजेक्ट आपको देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो इस कोठा बैराज प्रोजेक्ट से जो भी चीजें बचेंगी, इसके अलावा यहाँ पर दौधन डैम जो है, यहाँ सबका एक्सेसिव पानी, ये सब चीजें जो है ला करके इस Ken -Betwa Link Project के अंतर्गत शामिल किया जा रहा है, इनका सबका पानी जो है। तो ये किस तरीके से होगा, इसके लिए दो स्टेप हैं। ये किस तरीके से होगा, इसके लिए दो स्टेप हैं। पहले स्टेप की अगर हम बात करेंगे तो पहले स्टेप में आप देख सकते हैं यहाँ पर दौधन बांध को शामिल किया गया है। इसकी सहायक इकाइयां कौन कौन सी हैं वो भी इसमें शामिल होंगी, ठीक है। और तमाम प्रकार की जो छोटी मोटी नहर होंगी वो जो इनसे बना करके पानी लाया जा सकता होगा, वो नहरों के माध्यम से इसमें पानी लाया जाएगा। तो पहले चरण में आप देख सकते हैं यहाँ पर दौधन बांध शामिल है और इसकी सहायक इकाइयां जिसमें निम्न स्तरीय सुरंग, उच्च स्तरीय सुरंग और Ken -Betwa Link नहर और बिजली घर शामिल हैं। ये सब चीजें शामिल हैं फर्स्ट प्रोजेक्ट में, फर्स्ट स्टेप में। सेकंड स्टेप में जो दूसरे शेष बचे हुए जो भाग हैं इनको शामिल किया जाएगा, जिसमें आप देख सकते हैं लोअर उर बांध है, ठीक है, और बीना कॉम्प्लेक्स और कोठा बैराज वगैरह सब इसमें शामिल है। और इस तरीके से सारा पानी एक जगह पर, या यूं कह सकते हैं लाभान्वित जगह पर पहुंचाया जाएगा और वहां के करीब करीब 13 जिलों को यहाँ पर लाभ पहुंचेगा इस तरीके के पानी से अगर देखा जाए तो। ये 13 जिले आप यहाँ पर देख सकते हैं। जो येलो वाला पार्ट है ये सारा का सारा आपका यूपी का है और जो ये ग्रीन वाला पार्ट आप देख रहे हैं ये सारा का सारा हिस्सा जो है वो आपका एमपी का है। यहाँ पर छोटा सा टाइगर रिजर्व है, फिर से एक बार मैंने आपको दिखा दिया। और ये जो है आप बेसिकली देख सकते हैं ये आपका Ken -Betwa Link Project है। यहाँ से केन नदी जा रही है आपकी नीली वाली और ये उधर बेतवा नदी जा रही है। सो सिंपली उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश के इसमें 13 जिले हैं, 13 जिले हैं, जिसमें उत्तर प्रदेश के 6 जिले शामिल हैं। आप ध्यान रखोगे चित्रकूट, बांदा, हमीरपुर, महोबा, झांसी और ललितपुर, ठीक है। 1 2 3 4 5 6।
6 जिले जो हैं ये उत्तर प्रदेश के शामिल हैं। उत्तर प्रदेश पीसीएस का अगर आप एग्जाम दे रहे हैं तो आपको ये 6 जिले अच्छी तरीके से याद होने चाहिए, ध्यान रखने चाहिए। तो 6 जिले आपके इस Ken-Betwa Link में शामिल हैं। इसमें अगर हम एरिया की बात करते हैं, भाई ये जो पानी आ रहा है ये किसानों के लिए आ रहा है, तो किसानों के केवल पीने के लिए ही थोड़ी आ रहा है। किसान क्या करेंगे पानी का? किसान करेंगे पानी का सिंचाई, ठीक है, इरिगेशन के लिए, वाटर फॉर इरिगेशन। जो किसान जो हैं जिनके खेत सूखे रह जाते हैं, बारिश टाइम पर होती नहीं है, उनको ये पानी दिया जाएगा और उससे खेत जो है वो सींचे जाएंगे। तो कितना एरिया है जो कवर हो रहा है, उस एरिया की अगर हम बात करते हैं तो that is 10.62 lakh hectare वार्षिक सिंचाई प्रदान की जाए करेगा, जिसमें लगभग 62 लाख की आबादी की कृषि गतिविधियां और रोजगार सृजन और पेयजल की आपूर्ति होगी। यानी कि आप देख सकते हैं कि ये एक मल्टीपर्पज टाइप का प्रोजेक्ट है और साथ ही साथ इसका जो मेन मोटो है वो किसानों को जो पानी प्रदान करना है सिंचाई के लिए, उसमें पानी प्रदान किया जाएगा। और आप देख सकते हैं 10.62 लाख हेक्टेयर वार्षिक सिंचाई प्रदान करेगा ये प्रोजेक्ट, 10.62 हेक्टेयर। और साथ ही साथ 62 लाख आबादी जो है इससे लाभान्वित होंगी, 62 लाख। इतनी बड़ी आबादी को इतने दिन तक इस तरीके के प्रोजेक्ट से वंचित रखा जा रहा है, ये अपने आप में थोड़ा सा कह सकते हैं कि सरकारों का थोड़ा फेल्योर जरूर है। इसके अलावा अगर देखें दूसरे पॉइंट्स अगर हम यहाँ पे समझें तो 2021 में, यानी कि अभी थोड़े दिन पहले की बात है, लगभग लगभग 3-3.5 महीने पहले की बात है, इसकी अगर हम बात करते हैं तो 9 से 14 दिसंबर 2021 को भारत जल प्रभाव शिखर सम्मेलन हुआ था 2021 में, उसका छठा संस्करण आयोजित हुआ था, जिसमें एनएमसीजी क्या है? राष्ट्रीय स्वच्छ Ganga mission, national mission for clean Ganga, right, तो एनएमसीजी बोलते हैं इसको, and centre for Ganga river basin, जिसको सी गंगा के नाम से जाना जाता है, मैनेजमेंट एंड स्टडीज के द्वारा हाइब्रिड मोड में इसको जो है वो किया गया था। और भौतिक रूप से एनएमसीजी कार्यालय नई दिल्ली और आईआईटी कानपुर उत्तर प्रदेश में आयोजित किए गए थे। सो सिंपली इस चीज को और अच्छी तरीके से क्रियान्वयन में लेकर के आने के लिए, इस प्रोजेक्ट को अच्छी तरीके से वर्कआउट कराने के लिए दिसंबर 2021 में आप देख सकते हैं इसमें कुछ चीजें और भी शामिल करी गई, जैसे कि एनएमसीजी और centre for Ganga river basin management and studies, इन दोनों के द्वारा हाइब्रिड मोड में इसका जो है आयोजन किया गया है। और इसमें ये बात निकल करके सामने आ रही है कि किस तरीके से इस प्रोजेक्ट को और अच्छा बनाया जा सकता है और अधिक से अधिक लोगों को इसमें लाभान्वित किया जा सकता है। अब दो नदियों की यहाँ पर बात हो रही है, एक तो बात हो रही है बेतवा की और एक बात हो रही है केन की। तो थोड़ी जानकारी तो आपको केन और बेतवा के बारे में होनी चाहिए। अगर हम बेतवा की बात करते हैं तो इसे बेत्रवती, नेत्रवती के बजाय आप इसे वेत्रवती कहेंगे, तो वेत्रवती नदी के नाम से जाना जाता है। संस्कृत में वेत्रवती नदी भी कहा जाता है इसको, आप देख सकते हैं, ठीक है। मध्य प्रदेश में मध्य प्रदेश की प्रमुख नदी घाटियों में से एक है, या नदी की घाटियां जो है उनमें से प्रमुख नदी है ये। यमुना की सहायक नदी है। सबसे पहली बात इंपॉर्टेंटली आपको ध्यान रखना है, ये यमुना की सहायक नदी है, ठीक है। और ये जो यमुना की सहायक नदी है ये एमपी में होशंगाबाद के उत्तर में उत्तर में विंध्य रेंज से निकलती है। तो एमपी से निकलने वाली ये नदी है जिसका नाम है बेतवा, और उत्तर पूर्व में एमपी और ओरछा से यूपी के ओरछा से यूपी तक बहती है। ओरछा डैम भी है झांसी ललितपुर इलाके में आप देखोगे, और वहीं पे ओरछा मंदिर भी है भगवान राम का। केन नदी के बारे में अगर हम बात करेंगे <coughs> केन नदी के बारे में अगर हम बात करेंगे तो ये बुंदेलखंड क्षेत्र की ये भी एक प्रमुख नदी है और ये भी यमुना की सहायक नदी है और ये मध्य प्रदेश के जबलपुर जिले से निकलती है। तो दो चीजें आपको पता चल गई, एक तो ये आपको होशंगाबाद में दिख रही है और ये आपको कहां दिख रही है, जबलपुर में, ठीक है। और जबलपुर जिले के अहिरवा गांव के पास से निकलती है और उत्तर प्रदेश में चिल्ला गांव के पास यमुना नदी में मिल जाती है। और इस तरीके से आप देख सकते हैं इनका लिंकिंग यहां पर आपको देखने को मिल रहा है दोनों रिवर का, और इसका पानी यहां पर इस तरीके से यूज किया जाएगा बीच में। तो केन और बेतवा के बारे में आपने जान लिया। अब बात आती है कि इतना समय हमको क्यों लग गया, या फिर क्या इससे पहले भी इस तरह के कोई प्रयोग किए गए जिसमें दो नदियों का पानी जोड़ करके उस जगह को लाभ पहुंचाया जाता हो जहां पर पानी का, कह सकते हैं कि जहां पर पानी का इस्तेमाल बहुत कम हो पाता हो या जहां पानी बहुत कम मात्रा में रहता हो, उसके लिए उसको दूर दूर तक लोगों को जाना पड़ता हो या सिंचाई के लिए बहुत तरसना पड़ता हो। क्या इस तरीके के प्रोजेक्ट पहले नहीं चलाए गए? चलाए गए, अंग्रेजों के समय में भी चलाए गए। नहीं, औपनिवेशिक अवधारणा का मतलब यही है कि हम जब ब्रिटिश कॉलोनी एरिया में रहा करते थे तब से इस चीज़ को सोचा जा रहा है। और ये विचार पहली बार ब्रिटिश राज के दौरान ही रखा गया या आया, किसके मन में आया? आर्थर थॉमस कॉटन के मन में, ठीक है। और इन्होंने गंगा और कावेरी नदी को जोड़ने का सुझाव दिया था वाटर ट्रांसपोर्टेशन का इस्तेमाल करने के लिए। तो वाटर ट्रांसपोर्टेशन के हिसाब से हालांकि यहाँ पर यह प्रोजेक्ट लेकर के आया गया था। उस समय सूखा ग्रसित इलाकों को लाभ पहुंचाने के लिए नहीं है, लेकिन इस तरीके से दो नदियों को जोड़ने का काम यहाँ पर शुरू हुआ। अंग्रेजों द्वारा कई प्रकार की इंटरलिंकिंग परियोजनाएं यहाँ पर चलाई गई हैं, लेकिन जो वर्तमान सरकार है अगर उसका अगर हम पैटर्न समझना चाहें तो उस पैटर्न पे एक तो बात आपको इसके ऊपर चर्चा करेंगे, एक तो बात आपको राष्ट्रीय जल ग्रिड के रूप में देखने को मिलेगी और दूसरी बात आपको माला नहर के रूप में देखने को मिलेगी। तो ये दोनों चीजें क्या हैं, इन दोनों पर भी सरकार ने काम करने का प्रयास किया लेकिन वो सफल नहीं हो पाए। परंतु फिर भी ये जो इंटरलिंकिंग रिवर प्रोजेक्ट जिसमें आप केन बेतवा को पढ़ रहे हो, उसके अलावा भी कई सारी ऐसी परियोजनाएं हैं जो कंप्लीट हुई हैं या जिनके ऊपर काम किया गया है, जिसमें एक नाम आप देख रहे हैं परम्बिकुलम, अलियार, कुरनूल कड़प्पर नहर, तेलुगु गंगा परियोजना और रावी ब्यास सतलज, ये परियोजनाएं भी इस तरीके की थी जो शुरू करी गई थी। 1985 से इस तरीके की जल हस्तांतरण की प्रक्रिया जो है उसको शुरू करे जाने का प्रयास किया गया 1895 से।
सो हम राष्ट्रीय जल ग्रिड की बात कर रहे थे। राष्ट्रीय जल ग्रिड में क्या किया गया, क्या करे जाने का प्लान किया गया कि कई सारे जो वाटर सोर्सेज हैं, हमारे जो रिवर वाटर सोर्सेज हैं, उनसे पानी जो बहते हुए सागर में चला जाता है या फिर जो एक्सेसिव वाटर होता है उसका अगर हम इस्तेमाल नहीं कर पाते हैं, और एक इलाका जहां पर पानी की बहुत ज़्यादा अधिकता और दूसरा इलाका जहां पर पानी की कमी है, तो क्यों ना एक ऐसा ग्रिड तैयार किया जाए जिससे कि जिन जगहों पर पानी की समस्या है उन जगहों पर पानी की समस्या को दूर किया जा सके। इस विचार को राष्ट्रीय जल ग्रिड के रूप में जाना जाता है। 1970s के दशक में एक नदी के अधिशेष जल को, यही चीज मैंने आपको बताया, इसको स्थानांतरित किया जा सके। इस पर्टिकुलर विचार के विचारक जो है वो है डॉक्टर KL Rao. लेकिन ऐसा हुआ कि ये जो सुझाव था ये बहुत ज़्यादा काम नहीं आ पाया क्योंकि सरकारों का इसमें बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं रहा। दूसरा, इसी तरीके से माला नहर परियोजना जो है वो शुरू कराई जाने का प्रयास किया गया। दिनशॉ जे दस्तूर ने एक क्षेत्र बनाया जिसमें आपको क्या किया जा सकता था, पानी को ला करके फिर से नहर में डाल सकते थे और नहर से सिंचाई वाला जो कार्यक्रम है वो आप कर सकते थे। इसी तरीके के जैसे Ken-Betwa Link है, लेकिन उस समय भी इसको भी बहुत ज़्यादा हम लोगों ने कह सकते हैं कि बहुत ज़्यादा इसको विचार में आगे नहीं बढ़ाया गया। और बाद में आप देख सकते हैं 1980s की अगर हम बात करते हैं तो 1980s में सरकारें एक्टिव होना शुरू हुई हैं और इसको राष्ट्रीय स्तर पर इस तरीके के जो प्रोग्राम है इसको क्षेत्रीय स्तर पर नहीं बल्कि राष्ट्रीय स्तर पर बनाने के लिए राष्ट्रीय परिप्रेक्ष्य योजना जो है वो तैयार किया जाना शुरू किया गया, जिसमें इंटर बेसिन जल अंतरण की परिकल्पना की गई। अब यहाँ पे इंटर बेसिन एक टर्म लिखा है, इसका मतलब क्या होता है? इंटर बेसिन का मतलब होता है, देखिए नदियां जो बहती हैं वो किसी न किसी बहाव की दिशा में बहती हैं। बहाव की दिशा का मतलब क्या है? बहाव की दिशा का मतलब पानी जो बहेगा वो ढलान पे ही बहेगा ना। तो एक जो पर्टिकुलर नदी होती है उसमें कई सारी नदियां आकर के मिल जाती हैं, कई बार उसमें कई सारी नदियां आकर के मिल जाती हैं। तो जो मेन रिवर होती है उसको, ये तो हो गई आपकी मेन रिवर, ये हो गई मेन रिवर, और जो बाकी नदियां आपके साथ यहाँ पर आकर के मिल रही हैं इनको आप बोलते हैं ट्रिब्यूटरीज। क्या बोलते हैं इनको आप? ट्रिब्यूटरीज। ट्रिब्यूटरीज और मेन रिवर्स से मिलकर के बनने वाला जो एरिया होता है उस पूरे के पूरे एरिया को हम लोग क्या कहते हैं? रिवर बेसिन कहते हैं। इसको क्या कहते हैं? River basin. जैसे आपके घर में वॉश बेसिन होता है ना, पानी एक जगह आके इकट्ठा होता है, उसी तरीके से सारी नदियों का पानी आकर के एक जगह इकट्ठा होकर के मेन रिवर से सागर में चला जाता है या महासागर में मिल जाता है। तो वही चीज यहाँ पर कही जा रही है कि जो एक्सेसिव वाटर है उसमें जो इंटर बेसिन प्रोजेक्ट है, उस इंटर बेसिन प्रोजेक्ट का मतलब पानी जिस दिशा में बह करके जा रहा है और उस इलाके में अगर आसपास कहीं पर सूखा पड़ रहा है तो उस पानी को इस तरीके से जोड़ दिया जाए नहर के थ्रू कि उस जगह पे सूखा ना रह जाए। यही चीज आपको फिगर में बार बार दिखाने का प्रयास किया गया कि केन भी उस बुंदेलखंड इलाके से जा रही है, बेतवा भी उस बुंदेलखंड इलाके से जा रही है, उसके बावजूद भी वहां पर सूखाग्रस्त है। तो जो पानी निकल करके चला जा रहा है उस पानी को क्यों ना उस बेसिन में ला करके, यानी कि उस बेसिन एरिया को उसमें यूज किया जाए। और बेसिन एरिया में आपने अपने आप तो पानी आएगा नहीं, क्योंकि अपने आप तो अपने ढाल में जा रहा है, उसको अलग से लाना पड़ेगा, तो इसको बोला गया नहर परियोजना। ठीक है, इसीलिए इस तरीके की परिकल्पनाएं लाई जाती हैं या लाई गई हैं। राष्ट्रीय परिप्रेक्ष्य योजना में दो घटक शामिल होते हैं। दो घटक किस प्रकार से शामिल होते हैं कि देखिए, हम लोग का जो इंडिया है या हम लोग का जो इंडिया का फिजिकल मैप है, अगर आप इसको इस तरीके से थोड़ा सा देखना चाहेंगे तो आपको क्या पता चलेगा, आपको क्या पता चलेगा कि हमारा जो क्षेत्र है, वो एक तो हिमालयन रीजन, अगर हम इसको बीच से डिवाइड कर दें तो ये वाला जो रीजन है, यहाँ से कुछ नदियाँ बहुत, जैसे गंगा है वो यहाँ से निकल रही है, गंगा यमुना इस तरीके से निकल रही हैं, तो हम सारी सहायक नदियाँ हैं वो यहाँ से निकल रही हैं, ब्रह्मपुत्र है इस तरीके से आ रही है। तो ये एक जाल आपको नॉर्थ इंडिया में इस तरीके से दिखाई देता है। तो ये जो जाल है नदियों का, इसको हम लोग बोलते हैं हिमालयी नदियाँ। क्या बोलते हैं इसको हम लोग? हिमालयी नदियाँ। अब हिमालयी नदियों का कई सारा पानी तो यहाँ पर उत्तर भारत में यूज हो जाता है, सिंचित क्षेत्रों के लिए, सिंचाई के लिए इसका इस्तेमाल हो जाता है, लेकिन काफ़ी सारा पानी यहाँ पर चला जाता है वापस, बे ऑफ बंगाल में चला जाता है, या फिर कुछ पानी जो सिंधु वगैरह नदियाँ हैं वो निकल करके इधर जाती हैं और सिंधु की सहायक नदियाँ इसमें आकर के मिल जाती हैं। ठीक है, तो उनका पानी यहाँ पर अरब सागर की खाड़ी में चला जाता है। तो क्यों ना इन नदियों के पानी से उत्तर भारत को, जहाँ पर दिक्कत हो रही है, जैसे आपने केन बेतवा का हिस्सा देखा, तो ये आपको देखने को मिलेगा कि कुछ नदियां हैं जो उत्तर भारत में हैं और उत्तर भारत के सूखेग्रस्त इलाके जो हैं वो इन नदियों से दूर किए जा सकते हैं। इसी तरीके से दक्षिण भारत की तमाम सारी नदियां हैं, तो दक्षिण भारत की जो तमाम सारी नदियां हैं उनसे दक्षिण भारत का जो सूखा वाला इलाका है उस सूखे वाले इलाके को कंप्लीट किया जा सकता है। ठीक है, तो इस तरीके से ये जो प्रोजेक्ट है इसको दो भागों में आपने डिवाइड कर दिया है, इसके दो घटक बना दिए हैं, एक हिमालयन रिवर और दूसरा पेनिनसुलर रिवर, प्रायद्वीपीय नदियां। अब आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि जो ये Ken -Betwa Link Project है ये किस में आएगा, हिमालयन रिवर में आएगा या फिर आप इसको पेनिनसुलर रिवर में रखोगे। तो इसके लिए बेसिक डिफरेंस आपको ध्यान रखना है, हिमालयन रिवर का रीजन वो रीजन है जहां पे नदियां हिमालय से निकल करके आती हैं। अब आपको अभी बताया गया कि केन बेतवा कहां से निकल रही है, क्या ये हिमालयन रिवर है? तो देखिए वो मिलती जरूर है हिमालयन रिवर में जाकर के, वो आपने देखा कि यमुना में जाकर के मिल रही हैं, ट्रिब्यूटरी है यमुना की, लेकिन फिर भी जरा देखिए, राष्ट्रीय परिप्रेक्ष्य योजना के आधार पर राष्ट्रीय जल विकास एजेंसी यानी NWDA ने 30 नदी लिंकों की पहचान की है, जिसमें से 16 जो है वो प्रायद्वीपीय हैं और 14 जो है वो हिमालयी घटक की हैं, राइट। इनमें से Ken -Betwa Link परियोजना जो है वो पेनिनसुलर के अंतर्गत आएगी। अब आप कंफ्यूज मत होइएगा कि ये जाकर के मिल जरूर रही है हिमालयन रिवर से, लेकिन इसका जो ओरिजिनेशन है और जो मोस्ट ऑफ the region है इसका वो बुंदेलखंड का है, मध्य भारत का क्षेत्र है। तो ये आपका पेनिनसुलर इंडिया के या पेनिनसुलर रिवर प्रोजेक्ट के अंतर्गत जा रहा है। तो जो 30 नदियां इसमें हैं लिंक प्रोजेक्ट में, उसमें से 16 जो हैं वो प्रायद्वीपीय घटक की हैं और 14 जो है वो हिमालयी घटक की हैं, और इन 16 में से एक जो प्रोजेक्ट है आपका वो केन बेतवा लिंक का देखने को मिल रहा है। तो ये आपको ध्यान रखना है, पेनिनसुलर प्रोजेक्ट के अंतर्गत आएगा। ठीक है, तो आशा करते हैं आपको ये सेशन समझ में आया होगा। और आप study iq के प्लेटफॉर्म पे कुछ भी परचेज करना चाहते हैं, किसी प्रकार का कोई भी स्टडी मटेरियल से लेकर कुछ भी परचेज करना चाहते हैं, कोई भी कोर्स आप परचेज करना चाहते हैं, जस्ट सेलेक्ट करिए अपनी इस कोर्स को और सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर कूपन कोड लगाने की बारी आएगी। आप उस पर तुरंत लिखेंगे VIRAD33 और जैसे ही आप 33 ये कोड लगाएंगे आपको 33% का इंस्टेंट डिस्काउंट तुरंत मिल जाएगा। तो बिना देर किए हुए आप जो कोर्स परचेज करना चाहते हो परचेज कर लीजिए फटाफट। तमाम सारे जो स्टेट पीएससीज हैं, यूपीएससी का फॉर्म भी आ चुका है आपको, UPPSC का भी फॉर्म आ चुका है, आपको मालूम ही है। तो फटाफट से इस कोर्स को परचेज करना शुरू कर दीजिए। study iq में बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। फिर कल मुलाकात करेंगे इसी तरीके के किसी दूसरे शानदार टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।